जय हिंद दोस्तों, मैं हूं अनूप और आप सब लोग देख रहे हैं ग्लोबल कॉन्फ्लिक्ट। तो दोस्तों, यूरोप के मल्टीनेशनल कंपनियों के तरफ से यूरोप के देशों के लिए बनाया गया Eurofighter Typhoon एयरक्राफ्टों को लेकर अब दावा किया जा रहा है कि ये अमेरिका के F-35 जैसे 5th generation fighter एयरक्राफ्टों के तुलना में भी ज्यादा पावरफुल बन चुका है। और दोस्तों, इन दावों के पीछे तथ्य दिया जा रहा है कि इन एयरक्राफ्टों में फिलहाल कई सारे नया हथियारों को ऐड किया गया है और पहले के मुकाबले में Eurofighter Typhoon अब ज्यादा हथियारों को कैरी कर सकता है और ये हथियारों के वेरिएंट भी पहले के तुलना में अधिक हो चुका है। दोस्तों, हाल ही में Eurofighter Typhoon एयरक्राफ्ट के एक बीस्ट कॉन्फ़िगरेशन, मतलब अधिक से अधिक मिसाइलों को कैरी करने वाला कॉन्फ़िगरेशन को दुनिया के सामने लाया गया और इस कॉन्फ़िगरेशन के एक फोटो को जारी करते हुए दिखाया गया कि Eurofighter Typhoon के द्वारा करीबन 14 अलग अलग टाइप के बॉम्ब्स और मिसाइलों को एक साथ कैरी करने का क्षमता है। इस स्पेशल कॉन्फ़िगरेशन के Eurofighter Typhoon में Brimstone missile, Spear 3 missile, Paveway guided bomb और अमेरिका के AIM-120 AMRAAM जैसे beyond visual range air to air missile के अलावा एमबीडीए द्वारा बनाया हुआ Meteor जैसे आधुनिकतम एयर टू एयर मिसाइल शामिल है। जबकि दूसरे तरफ अगर F-35 एयरक्राफ्टों को देखा जाए तो स्पेशल कॉन्फ़िगरेशन में, स्पेशल कंडीशन में इन एयरक्राफ्टों के स्टेल्थ फीचर और मैन्यूवरेबिलिटी दोनों एयरक्राफ्ट के कंपैरिजन के ऊपर बहुत बड़ा असर डाल सकता है। पर अगर इन दोनों चीजों को हटा दिया जाए तो F-35 एयरक्राफ्टों के फायर पावर और F-35 एयरक्राफ्टों के ताकत के तुलना में एक Eurofighter Typhoon अधिक ताकतवर और अधिक फायर पावर वाला एयरक्राफ्ट है। दोस्तों, इवन Italian Air Force की तरफ से हाल ही में बयान देते हुए कहा गया है कि अगर Eurofighter Typhoon एयरक्राफ्ट में Brimstone और SPEAR 3 मिसाइलों को लगाया जाए तो ये सिग्निफिकेंटली अपने कैरिंग कैपेसिटी में काफी घातक बनता है, जबकि बीस्ट कॉन्फ़िगरेशन के ये एयरक्राफ्ट F-35 जैसे 5th generation fighter aircraft के तुलना में ज्यादा ताकतवर है। पर यह ताकत का तुलना को परिवर्तन कर सकता है सिर्फ F-35 के स्टेल्थ और मैन्यूवरेबिलिटी फीचर। दोस्तों, वहीं पे दूसरे तरफ Eurofighter Typhoon एयरक्राफ्ट में इस्तेमाल होने वाले Meteor जैसे 5th generation interceptor missile इन एयरक्राफ्टों के ताकत को और ज्यादा बढ़ाता है। Meteor एमबीडीए के तरफ से बनाया हुआ सबसे आधुनिक और दुनिया के सबसे बेहतरीन एयर टू एयर मिसाइल है। इन मिसाइलों को लेकर कहा जाता है कि यह कम से कम 300 किलोमीटर रेंज तक all weather day night operate हो सकता है। इवन इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर में भी इन मिसाइलों को हरा पाना लगभग नामुमकिन है। Meteor मिसाइल को बेसिकली यूरोप में इस्तेमाल होने वाले फाइटर एयरक्राफ्टों को ध्यान में रख के ही बनाया गया है और इसी वजह से Eurofighter Typhoon इन मिसाइलों को इस्तेमाल करने वाले बेहतरीन प्लेटफॉर्मों में से एक है। जबकि F-35 के तुलना में Eurofighter Typhoon का और एक ताकत है एयरक्राफ्टों के काफी कम ऑपरेशनल कॉस्ट होना। एक F-35 एयरक्राफ्ट के ऑपरेशनल कॉस्ट फाइटर एयरक्राफ्टों में सबसे अधिक माना जाता है, जबकि दूसरे तरफ एक Eurofighter Typhoon एयरक्राफ्ट के ऑपरेशनल कॉस्ट लगभग अमेरिका के फोर्थ जनरेशन के F-16 एयरक्राफ्ट के बराबर का है। दोस्तों, यही ऑपरेशनल कॉस्ट की वजह से कई सारे देश F-35 जैसे एयरक्राफ्टों को अफोर्ड नहीं कर सकता है और जर्मनी के तरफ से भी हाल ही में इन्हीं कुछ कारणों की वजह से F-35 एयरक्राफ्टों को चुना नहीं गया।
आप सब लोगों को पता ही होगा कि जर्मनी के द्वारा हाल ही में अपने टॉर्नेडो एयरक्राफ्टों को रिटायर्ड करने के लिए जो रिप्लेसमेंट प्लान के तहत आगे बढ़ा जा रहा था, उनमें पहले तो F-35 एयरक्राफ्टों को परचेस करने का बात कहा गया था, लेकिन बाद में जर्मनी की तरफ़ से Eurofighter Typhoon एयरक्राफ्टों की तरफ़ आगे बढ़ा गया और F-35 के प्लान को ड्रॉप कर दिया गया। इवन इस फाइटर एयरक्राफ्ट के परचेस को ड्रॉप करने के बाद कई सारे जगहों में यह भी बयान दिया गया कि F-35 एयरक्राफ्ट के 5th generation के टेक्नोलॉजी कुछ ज़्यादा स्पेशल नहीं है और इन्हीं कारणों की वजह से जर्मनी F-35 के जगह में Eurofighter Typhoon एयरक्राफ्ट को ही चुनना पसंद करेगा, जबकि 2018 से ही अंदाज़ा लगाया जा रहा था कि संभावित जर्मनी F-35 fighter एयरक्राफ्टों को परचेज ना करे, बल्कि दूसरे तरफ़ यूरोप के ताकत को मज़बूत करने के लिए और अपना फॉरेन करेंसी एक्सपेंडिचर को घटाने के लिए यूरोप के अंदर से ही फाइटर एयरक्राफ्टों को परचेज करे। जबकि जर्मनी की तरफ़ से जब अमेरिकी फाइटर एयरक्राफ्टों को परचेज करने का भी सिद्धांत रखा गया था, तब भी ये बताया गया था कि जर्मनी द्वारा पहला प्रेफरेंस एफ एटीन सुपर हॉर्नेट और एफ फिफ्टीन फाइटर एयरक्राफ्ट है, जबकि F-35 का संभावनाएँ दूसरे प्रेफरेंस में ही रखा गया था। इवन इसके बाद जब फ्रांस के डैसॉल्ट एविएशन और एयरबस कंपनी की तरफ़ से जर्मनी के साथ मिलकर एक नया जनरेशन के फाइटर एयरक्राफ्ट बनाने का इरादा को जताया गया तो तब भी यह अंदाज़ा लगाया गया था कि जर्मनी संभावित न्यू 5th generation के फाइटर एयरक्राफ्टों को परचेस करने की तरफ़ ना बढ़े, बल्कि इस तरीके के जरूरतों को पूरा करने के लिए भविष्य के डैसॉल्ट एविएशन और एयरबस के फाइटर एयरक्राफ्टों को ही ज़्यादा प्रेफरेंस दे। कुल मिला के जर्मनी द्वारा जब F-35 एयरक्राफ्टों को ठुकरा के Eurofighter Typhoon की तरफ़ आगे बढ़ा गया, तभी दुनिया को अंदाज़ा लग चुका था कि Eurofighter Typhoon में ज़रूर कुछ ऐसा खासियत है जो जर्मनी जैसे देशों की तरफ़ से भी इन एयरक्राफ्टों को लेके ही आगे बढ़ा गया। दोस्तों, अब चलिए बात करते हैं Eurofighter Typhoon और F-35 जैसे फाइटर एयरक्राफ्टों के अंदर क्या समानताएँ है और दोनों एयरक्राफ्टों के क्या क्या कैपेबिलिटीज है। दोस्तों F-35 एयरक्राफ्ट असल में अमेरिका के लॉकहीड मार्टिन कंपनी की तरफ़ से बनाया हुआ एक single seated single engine all weather stealth multi role combat aircraft है और इसे 5th generation के फाइटर एयरक्राफ्ट भी कहा जाता है। इस तरीके का एयरक्राफ्ट एयर सुपीरियरिटी और स्ट्राइक दोनों मिशनों में ही इस्तेमाल हो सकता है। F-35 एयरक्राफ्टों को लॉकहीड मार्टिन की तरफ़ से 15 दिसंबर 2016 के दिन मतलब आज से करीबन 14 साल पहले, पहली बार उड़ान भराया गया था, जबकि इन एयरक्राफ्टों के बी वर्जन को सबसे पहले मतलब 31 जुलाई 2015 के दिन यूएस मरीन कोर में शामिल किया गया, जबकि इसके बाद F-35A को 2 अगस्त 2016 में यूएस एयरफोर्स में शामिल किया गया और F-35C सबसे आखिर में 28 फरवरी 2019 में यूएस नेवी में शामिल किया गया। फ़िलहाल 2006 से लेकर अब तक 620 से अधिक इन फाइटर एयरक्राफ्टों का निर्माण हो चुका है, जबकि दूसरे तरफ़ अगर Eurofighter Typhoon एयरक्राफ्ट को देखें तो ये यूरोप के कई सारे कंपनियों के ज्वाइंट डेवलपमेंट के फल है और इन एयरक्राफ्टों को twin engine canard delta wing मल्टी रोल फाइटर एयरक्राफ्ट कहा जाता है। एयरक्राफ्टों के दर्जा फोर प्लस प्लस जनरेशन का है और इन एयरक्राफ्टों को 27 मार्च 1994 में पहली बार उड़ान भराया गया था, जबकि 4 अगस्त 2003 में इसे पहली बार सर्विस में लाया गया और यूरोप के कई सारे देश इसका इस्तेमाल करता है। 2020 के रिपोर्ट के मुताबिक अक्टूबर 2020 तक ऐसा करीबन 571 फाइटर एयरक्राफ्टों को निर्माण किया जा चुका है। दोस्तों F-35 fighter एयरक्राफ्टों को एक क्रू मेंबर द्वारा ही कंट्रोल किया जा सकता है, जबकि इसका लंबाई करीबन 15.7 मीटर है मतलब करीब करीब 51.4 फीट, जबकि इसका विंग स्पैन 11 मीटर मतलब करीबन 35 फीट और इसका हाइट 4.4 मीटर मतलब 14.4 फीट है। इस कॉन्फ़िगरेशन के साथ F-35 एयरक्राफ्ट के total wing area 43 metre square मतलब करीबन 460 स्क्वायर फीट है, जबकि Eurofighter Typhoon एयरक्राफ्ट को देखे तो ये एक पायलट और दो पायलट दोनों वेरिएंट में ही आता है, जबकि इसका लंबाई 15.96 मीटर मतलब 52 फीट 4 इंच है और इसका विंग स्पैन 10.95 मीटर मतलब 35 फीट 11 इंच है। वहीं पे इसका हाइट करीबन 5.28 मीटर मतलब 17 फीट 4 इंच है और इस कॉन्फ़िगरेशन के साथ इसका टोटल विंग एरिया 51.2 मीटर मतलब 551 मीटर स्क्वायर है। दोस्तों, इससे आप लोगों को अंदाज़ा लग गया होगा कि दोनों एयरक्राफ्ट आकार के मामले में लगभग एक दूसरे के बराबर है, जबकि Eurofighter Typhoon के डिज़ाइन की वजह से इसका विंग एरिया करीबन 100 स्क्वायर फीट F-35 से अधिक है। वज़न के मामले में देखा जाए तो एक F-35 एयरक्राफ्ट के empty weight 13,290 kilogram, gross weight 22,471 kilogram और maximum take off weight 31,751 kilogram है, जबकि इस एयरक्राफ्ट में 8,278 किलोग्राम के इंटरनल फ्यूल कैपेसिटी है। वहीं पे Eurofighter Typhoon के empty weight 11,000 kilogram, gross weight 16,000 kilogram, maximum take off weight 23,500 kilogram और फ्यूल कैरिंग कैपेसिटी करीबन 4,996 किलोग्राम का है। मतलब वज़न के मामले में F-35 aircraft Eurofighter Typhoon से ज़्यादा भारी और ज़्यादा वज़न लेके उड़ान भर पाने वाला एयरक्राफ्ट है। दोस्तों F-35 एयरक्राफ्ट में एक Pratt Whitney F one thirty five P W one hundred after burning turbofan engine का इस्तेमाल किया गया है, जिसका ड्राई थ्रस्ट करीबन 120 किलो न्यूटन और आफ्टर बर्निंग थ्रस्ट करीबन 190 किलो न्यूटन है, जबकि Eurofighter Typhoon में दो Eurojet EJ two hundred after burning turbofan engine का इस्तेमाल किया गया है, जिसका ड्राई थ्रस्ट 60 किलो न्यूटन और maximum after burning thrust 90 kilo newton है। और दोस्तों, इससे आप लोगों को अंदाज़ा लग गया होगा कि Eurofighter Typhoon के दोनों इंजनों को मिला के जितना क्षमता होता है F-35 के एक इंजन का ही लगभग उतना क्षमता है। इवन F-35 इंजन को लेके यह भी कहा जाता है कि यह दुनिया के सबसे सोफिस्टिकेटेड इंजन है। दोनों एयरक्राफ्टों के परफॉर्मेंस को अगर देखा जाए तो F-35 एयरक्राफ्ट के मैक्सिमम स्पीड मार्क 1.6 और रेंज करीबन 2800 किलोमीटर है, जबकि कॉम्बैट रेडियस सिर्फ़ इंटरनल फ्यूल के साथ 1239 किलोमीटर और एक्सटर्नल फ्यूल के साथ 1410 किलोमीटर है। और वहीं पे F-35 एयरक्राफ्ट के सर्विस सीलिंग मतलब समुद्र के ऊंचाई से हाई ऑल्टीट्यूड तक जाने का क्षमता करीबन 15,000 मीटर है, जबकि Eurofighter Typhoon एयरक्राफ्ट के परफॉर्मेंस को अगर देखा जाए तो इसका मैक्सिमम स्पीड करीबन मार्क टू और रेंज करीबन 2900 किलोमीटर है, जबकि इसका कॉम्बैट रेंज करीब करीब 1389 किलोमीटर है, जबकि तीन ड्रॉप टैंक के सहारे एक Eurofighter Typhoon एयरक्राफ्ट करीबन नॉन स्टॉप किलोमीटर तक उड़ान भर सकता है, जबकि सर्विस सीलिंग के मामले में Eurofighter Typhoon एयरक्राफ्ट के अधिकतम सर्विस सीलिंग 19,812 मीटर है। मतलब दोस्तों परफॉर्मेंस वाइज अगर देखा जाए तो F-35 एयरक्राफ्ट के रफ्तार भी Eurofighter Typhoon से कम है, जबकि इसका रेंज और सर्विस सीलिंग भी Eurofighter Typhoon से काफ़ी अधिक कम है। दोस्तों दोनों एयरक्राफ्टों के हथियारों को अगर कंपेयर किया जाए तो आपको पता चलेगा कि F-35 एयरक्राफ्ट में एक 25 मिलीमीटर के फोर बैरल वाला रोटेटरी कैनन का इस्तेमाल किया गया है, जबकि इसके अलावा F-35 एयरक्राफ्ट के इंटरनल वेपन बे में चार हार्ड पॉइंट और एक्सटर्नली करीबन छह हार्ड पॉइंट है, जहाँ पे इंटरनल वेपन बे का मैक्सिमम पेलोड कैपेसिटी 2600 किलोग्राम है, वहीं पे एक्सटर्नली ये मैक्सिमम 6800 किलोग्राम तक वेपन ले सकता है। F-35 एयरक्राफ्ट के टोटल वेपन कैपेसिटी मतलब इंटरनल और एक्सटर्नल मिला के मैक्सिमम 8200 किलोग्राम तक ही हो सकता है, जबकि हथियारों को अगर देखा जाए तो इसमें M one twenty AMRAAM, M nine Sidewinder, M one thirty two ASRAAM, M B D A Meteor block four जैसे मिसाइलों को लगाया जा सकता है, जबकि एयर टू सरफेस रोल में इसमें AGM eighty eight, AGM one fifty eight, SPEAR three, J A G M और जे एस एम जैसे मिसाइलों को लगाया जा सकता है। इसके अलावा इसमें एंटीशिप मिसाइल के रूप में AGM one fifty eight C, L R A S M और बॉम्ब के रूप में कई तरीके के अमेरिकी निर्मित आधुनिक बॉम्ब को लगाया जा सकता है। जबकि Eurofighter Typhoon एयरक्राफ्ट को देखें तो इसमें एक 27 मिलीमीटर के रिवॉल्वर कैनन का इस्तेमाल किया गया है, जबकि इसके बेस वर्जन में टोटल तेरह हार्ड पॉइंट है, जिनमें से आठ हार्ड पॉइंट अंडर विंग जबकि पांच हार्ड पॉइंट अंडर फ्यूसलाज है, जिसका कुल क्षमता करीबन 9000 किलोग्राम का है। और दोस्तों इन एयरक्राफ्टों में भी एयर टू एयर रोल में M one twenty AMRAAM, M B D M Meteor, I R I S T, M one thirty two ASRAAM, M nine Sidewinder जैसे मिसाइल और एयर टू सरफेस में A G M sixty five, A G M eighty eight, Brimstone, K E P D three fifty, Scalp E G, Spear three जैसे मिसाइलों को लगाया जा सकता है। एंटीशिप रोल में जॉइंट स्टार्क मिसाइल और बॉम्ब के रूप में Paveway 500 pounder, small diameter bomb, joint direct attack ammunition और स्पाइस 250 जैसे बॉम्बों को लगाया जा सकता है। मतलब दोस्तों दोनों एयरक्राफ्टों के हथियार लगभग एक ही तरीके का है, जबकि अमेरिकी मेड हथियार ज्यादातर अमेरिकी F-35 के लिए ज्यादा सुटेबल है, वहीं पे यूरोप के द्वारा निर्मित हथियार ज्यादातर यूरोपीय Eurofighter Typhoon के लिए ज्यादा सुटेबल है। दोस्तों इसके अलावा अगर एयरक्राफ्टों के एवियोनिक्स को देखा जाए तो F-35 में A N A P G eighty one active electronic scan array radar, electro optical targeting system, distributed aperture system, electronic warfare system और अन्य कई सारे तरीके का डेटा लिंक और I F F system जैसे इक्विपमेंटों का इस्तेमाल किया गया है। जबकि Eurofighter Typhoon में euro radar, active electronic scan array system, passive infrared airborne tracking equipment, अलग अलग तरीके का targeting pod, listening pod, sniper advance targeting pod और इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर सिस्टमों का इस्तेमाल किया गया है। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो उसे लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।